बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि जब मैं फ़ारिग होती हूँ, सारे घर के काम कर लेती हूँ, जॉब से भी फ़ारिग होती हूँ तो फिर मैं क्या करती हूँ? फिर मैं सब्जियों को काट के प्रिपेयर करके रख लेती हूँ। पकाने के वक्त इतना टाइम नहीं लगता। जैसा कि आप इस प्यालियों में देख सकते हैं कि इतनी सारी रेडिश थी जो मैंने धो के रख ली, अब उनको बारीक बारीक काट के भर लिया है सैलड में। ये बहुत मज़े की लगती हैं। और जो रेडिश होती है ना, उसके पराठे भी बहुत अच्छे होते हैं। आप बारीक बारीक काट लें, थोड़ा सा इनको स्टीम करें। नमक, मिर्च ग्रीन मिर्च, धनिया, साबुत और ज़ीरा वगैरह डाल के आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें आटे में और इसका परोठा बनाएँ। कई लोग तो सालन बना के दो रोटियाँ डिफरेंट बना के फिर उसमें लगाते हैं। मैं आटे में ही गूंद लेती हूँ और इस तरह वो सारा टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। नमक, मिर्च वगैरह अच्छा सा डाल लें। तो ये बहुत ही इजी है। मूलियाँ भी मिल जाती हैं, लेकिन रेडिश तो आम तौर पे ही मिलती है। मुझे रेडिश ज़्यादा अच्छी लगती है मूली से। मूली ज़्यादा ज़्यादा कड़वी होती है। तो लोग उसका पानी निकालते रहते हैं मूली का, फिर जाके उसको पराठा बनाते हैं। मैं ये स्किप करती हूँ। तो क्या कहते हैं ना, चस्के का <laughs> कोई मोल तो नहीं है ना तो जिस चीज़ पसंद हो तो बेशक महँगी हो, वही लेनी है। ये जी टमाटर्स हैं, जो बहुत बड़े बड़े टमाटो होते हैं और पके हुए हैं, जो नरम नरम टमाटोज़ होते हैं, मैं उनको चूज़ कर लेती हूँ और वो पहले मैं उनको काट को सालन में डाल लेती हूँ, वो अच्छे से प्याज के साथ गल जाते हैं, घुल जाते हैं और बहुत अच्छा वो सालन का टेक्सचर बनाते हैं। प्याज और टमाटो ज़्यादा डालने से सालन ज़्यादा ग्रेवी अच्छी बनती है और ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनता, बच्चे ज़्यादा स्पाइसी खाते नहीं हैं। ये सीजनल गाजरें हैं जो बहुत ही प्यारी हैं और उनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। ये छोटी छोटी सी फिंगर जितनी होती, उंगली जितनी जितनी गाजरें ताज़ा पत्तों के साथ। तो पत्तों को तो मुझे पता नहीं है मैं क्या करूँ, लेकिन ये जो है गाजरें इनको बारीक बारीक धो के काट लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका सालन बनने जा रहा है, जिसमें मैं गाजरें डालूँगी, टमाटोज़ डालूँगी। ये एक गोंगलू डाला है, जिसको शलजम बोलते हैं या इंग्लिश में टर्निप बोलते हैं। ये बड़ा सारा होता है, देख लें, एक ही टर्नप से प्याला भर गया है। तो एक बार मैंने पका लिया, अभी उठा के तीन चार और ले आए। मैंने सोचा कि पूरा वीक अब बताऊँ और <laughs> यही गोंगलू खाएँगे। तो देखें क्या करते हैं। बहरहाल मैं आपको शलजम के बारे में बताना चाहती हूँ कि जो शलजम है, ये जिस्म में ब्लड प्रेशर जो होता है, उसको कंट्रोल करता है, शुगर लेवल कंट्रोल करता है और कोलेस्ट्रॉल लेवल के लिए भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी ये एक किस्म की मेडिसिन है। जी, मैं आपके साथ शेयर करना भूल गई, मैंने चावल बनाए थे और वो जो मीठे चावल थे वो बनाए थे मैंने नमकीन चावलों के तरीके से, लेकिन थोड़े थोड़े खड़े खड़े थे, कनी थी अभी इनमें। तो अब फिर दोबारा डाल के इसमें हल्का सा दूध डाल के दोबारा फिर स्टीम करेंगे, हो सकता है अच्छे से पक जाएं। बहुत ही कलरफुल बने थे। तो इन चावलों को मैंने कलर हल्का हल्का डाल दिया था, जब ठंडे हो गए तो फिर इनको मैंने इसमें मिक्स कर दिया था। तो बिल्कुल ऐसे बने थे जैसे आप दुकानों से अपने रेस्टोरेंट से खाते हैं या शादियों वाले चावल होते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा गले हुए चावल पसंद हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं जो आपको दिखा रही हूँ, ये मैंने इसमें बना ली हैं, काट के प्रिपेयर करके रख ली हैं। तो अगर घर वालों का भी इरादा हो ना सालन बनाने का, तो वो क्या करते हैं, वो मुझे कह देते हैं कि प्याज भी काट दो, ये भी दो दो बर्तन भी पकड़ा दो। मुझे असिस्ट करना पड़ता है, सारी चीज़ें उनको प्रोवाइड करनी पड़ती है। वो सिर्फ हांडी में डोई हिलाते हैं और ये चीज़ें उनमें उठा के डाल देते हैं और भूनते रहते हैं, तो नाम उनका हो जाता है कि उन्होंने खाना बनाया है, जबकि मैं ही पीछे सारा काम कर रही होती हूँ। तो जो असिस्टेंट होता है ना, तो उसके तो बेचारे का कोई नाम ही नहीं होता कि उसने भी काम किया है। तो वो उसको जैसे होता है ना बादशाह और वज़ीर, वज़ीर असल में काम कर रहा होता है, बादशाह तो आगे चला रहा होता है, अपना हुक्म का बता रहा होता है। इसी तरीके से जो होते हैं आजकल यूके में क्या होता है, एक होता है जज, एक होते हैं ज्यूरी। ज्यूरी फैसला करती है, वो सारा कुछ सोच समझ के डिसाइड करती है, जज ने तो अपना फैसला सुनाना होता है। उसी तरीके से ये सारा खाना जो है ना मैं बना लेती हूँ। जब मेरे पास फ़ारिग टाइम होता है, कोई ख़ास में मसरूफ़ियत नहीं होती, तो फिर जब पकाते वक्त इतना मुश्किल नहीं होता। और आजकल तो सर्दियाँ ख़राब होता ही नहीं है, तो कोई सब्ज़ियाँ हैं जो ज़्यादा काट के रखने से ख़राब हो जाती हैं, लेकिन कई लोगों ने तो मशीनों को ईजाद कर लिया कि हर चीज़ के लिए मशीन इस्तेमाल करनी है, बिजली इस्तेमाल करनी है। मैं हर मुमकिन कोशिश करती हूँ कि बिजली वाली चीज़ें मैं ना इतना इस्तेमाल करूँ और कम से कम करूँ, जिनके लिए ज़रूरी है वो ही मैं करूँ। तो इस तरह होता है। ये देखें जी, सुबहान अल्लाही व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, सुबहान अल्लाही व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। आपने देखा कि कितनी प्यारी रेडिश लग रही थी, धो के रखी हुई थी, स्माइल कर रही थी आपकी तरफ और खूब चमक रही थी, कितनी खूबसूरत। अल्लाह ताला आपको भी इसी तरीके से खूबसूरत बनाए। ये गाजरें थी जो मैंने धो के काट के रखी हैं और ये क्या उसको कहते हैं, टर्निप बताऊँ था। और ये चावल हैं, तो कुछ जब वीडियो बनानी होती है तो कुछ ना कुछ तो आपको दिखाना ही पड़ता है ना। फिर वो चीज़ें जो बना रही होती हैं ना, उसी की तस्वीरें बना लेती हूँ या छोटी सी वीडियो बना लेती हूँ, इकट्ठी करके आपको दिखा देती हूँ और मेरे ख्याल से आपको भी पसंद आता होगा। अगर मेरा चैनल Desi Bibi UK आपको पसंद आता है तो बराह करम।
अल्लाह के और अल्लाह के रसूल के सदक़े इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन का बटन दबा दें, अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लें। शाद रहें, आबाद रहें, आपके घरों में अमन, चैन, सुकून, सेहत, सलामती रहे। अल्लाह ताला आपकी रोज़ियों में, ईमान में बरकतें अता फ़रमाए, आपको खुश खुर्रम रखे और अल्लाह ताला हर आपकी नेक मुराद को पूरी फ़रमाए। आमीन, सुम्मा आमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो आप शेयर के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आपका कुछ नहीं जाता। जब आप इतना एफर्ट करते हैं देखने के लिए तो शेयर भी कर लिया करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें। लाइक का बटन भी हो सके तो प्रेस कर दें। और मेरा यही इल्तिजा है कि अगर मेरा व्लॉग आपको पसंद आता है तो आपने इसको करना है, प्रेस करना है। वो कहते होते थे ना बचपन में, ਨੀ ਮੇਰੇ ਕੱਦੂਆਂ ਦੇ ਬੰਨੇ ਬੰਨੇ ਕੌਣ ਫੇਰਦਾ। मेरा छोटा भाई होता था तो हमारे घर में क्यारी होती थी सब्ज़ी की और वो छोटा सा सफ़ेद सूट पहन के फिर रहा होता था, देख रहा होता था। तो मेरी अम्मी कहा करती थी छोटे भाई को, वो जो तीन चार साल का था, ਨੀ ਮੇਰੇ ਕੱਦੂਆਂ ਦੇ ਬੰਨੇ ਬੰਨੇ ਕੌਣ ਫੇਰਦਾ। फिर अम्मी ने खुद ही कहना राजा पटवारी। फिर अम्मी ने कहना क्या कुछ की कुछ मंगदा। फिर अम्मी ने कहना ਅੱਧ ਪਾ ਇੱਕ ਕੱਦੂ ਤੇ ਮਸਰਾਂ ਦੀ ਅੱਧ ਪਾ दाल है। तो फिर वो मेरी अम्मी उनको कहती थी, तो वो वो एक खुशी का इज़हार था। हम छोटे छोटे बच्चे थे, मैं छः सात साल बड़ी हूँ अपने छोटे भाई से, तो मुझे अभी तक याद है। तो आपके भी इस तरह का कोई प्यार मोहब्बत का मामला होगा। सर्दियों में वो सुबह सुबह धूनी देते थे, सारे आग सेकते थे, पानी को गर्म करते थे और पाकिस्तान की सर्दियों की अपनी ही बहार हुआ करती थी। और कढ़ाई में वो डाल के ना आग अंदर ले आते थे, फिर उस आग पे के ऊपर शक्करगंदी या ये मूंगफली कभी कभी ला के तोड़ के खाते थे और गन्ने भी चूपते थे, मूलियाँ भी खाते थे। मूलियाँ रात को खाने नहीं देते थे, कहते थे, और रात को गन्ने भी नहीं चूपने देते थे। वो कहते थे कि ਦਿਨੇ ਦਿਨੇ खा पी लो क्योंकि रात को मसला होता है, फिर दौड़ दौड़ के बाथरूम इतनी दूर जाना, सर्दी में ठर जाएंगे और बच्चे डरते रहते हैं, घर में मसला कर देते हैं, तो इसलिए मना किया जाता था। बहरहाल बहुत अच्छे दिन थे, बहुत बचपन की बातें याद आती हैं, माँ बाप याद आते हैं। माँ बाप नहीं भूलते, माँ बाप जिनके चले गए हैं ना, उनको पता है माँ बाप क्या है।